पाड़ तो मीठा पहाड एक थी चीटी चीटियों की रानी वह बहुत ही परिश्रमी थी वह एक बिल में रहती थी उसके साथ और भी चीटियां रहती थी सभी चीटियां मिल जुल कर रहती और खोब काम करती एक दिन रानी चीटी अपने बिल से बाहर निकली वहाँ दो बिल्लियां आपस में लड़ रही थी अरे तुम लोग क्यों लड़ रही हो देखो यह रोटी मुझे चाहिए पहले रोटी मैंने देखी है इसलिए रोटी मेरी है देखने से क्या होता है रोटी को उठाया तो मैंने था इसलिए रोटी मेरी है अरे अरे लड़ना जगरना ठीक नहीं होता, मिलबाट कर रोटी खालो तुम्हारे कहने से क्या होता है, अब ये रोटी मेरी है तो मेरी है, तुम चली जाओ यहां से रानी चीटी आगे चली गई इतने में एक बंदर आया और उनकी रोटी छीन कर ले गया दोनों बिल्लियां देखती रह गई उधर चलते चलते रानी चीटी को एक बर्फी का टुकड़ा मिल गया रानी चीटी ने उसे सुंखा, फिर छू कर देखा वह खुश हो गई, उसे लगा यह तो मीठा पहाड है उसने बर्फी का टुकड़ा घर ले जाने के लिए खोब जोड लगाया पर वह उससे हिला भी नहीं वह फौरन भाग कर गई और बहुत सी चीटियों को बुला लाई सभी चीटियां पंक्ती बना कर एक दूसरे के पीछे चलने लगी आगे आगे रानी चीटि चलती पीछे पीछे सभी चीटियां शीक रही सब उस मीठे पहाड के पास पहुँच गए बहनों आज हम मीठे पहाड की खोब दावत करेंगे इसे खिसका कर बिल की ओर ले चलो सभी चीटियां खुश हो गए उन्होंने पहले तो पहाड को सुंगा और फिर उस से चिपक गई फिर सबने मिलकर जोड लगाया तो बर्फी का टुकडा खिसक गया धीरे धीरे विबर्फी का टुकडा खिसका कर बिल की ओर ले जाने लगी रास्ते में उन्हें काली और भुरी बिल्लियां मिली काली बिल्ली चीटियों पर ठाका लगाने लगी आरे इतनी सी तो बर्फी है और इतनी सारी चीटिया कौन कौन खाएगा इस बर्फी को हमारी फिक्र छोड़ो हम सब तो मिल बाट कर खा लेंगी परन्तु तुमारी रोटी का क्या हुआ क्या तुम दोनोंने रोटी मिल बाट कर खाली आरे नहीं हमारी रोटी तो बंदर ले गया अगर तुम दोनोंने मेरी बात मान ली होती तो तुमने भी मजे से रोटी खाली होती रानी चीटि की बात सुनकर दोनों बिल्लियों ने सर छुका लिया सभी चीटियां मीठा पहार लेकर बिल की ओर चली गई